सोया मुल्ग सोया मुल्ग बनाने की विधी सबसे पहले पैन में बटर डाले बटर पिखलने पर जीरा, प्यास, नमक और सौटे करे गोल्डन ब्राउन होने तक इसमें आप अद्रक लैसन का पेस्ट डाले मिलाते हुए हल्दी और सोया भाजी डाले इधर हमने चिकेन को हल्दी, नमक, लाल मिर्च पाउजर और दही मिला कर मैरिनेट किया है मिक्स्चर ग्रेवी को मिलाते रहे इसमें अब कटे हुए टमाटर मिला कर नरम होने तक चलाते हुए पकाए अब इसमें मैरिनेटेड चिकेन मिला कर 15-20 मिनट तर धक कर पकाएं स्लो फ्लेम पर दस मिनट बाद एक बार देख कर चला ले इसमें अब कूटा हुए काली मिर्च, गरम मसाला पाउडर मिला कर धक दे दुबारा और दस मिनट पकने दे दस मिनट बाद इसमें से तेल निकल रहा है, चिकेन तयार है बस उपर से हरा धनिया छिड़क कर गैस आफ कर दे स्वादिस चिकेन के साथ सोया तयार है, चाहे रोटी या चावल के साथ इसे एंजोई करे